हेलो दोस्त कैसे हैं आप आसा करते हैं अच्छे होंगें तो दोस्तो हम अभी अपने गाउं में हैं और अभी इतने गाउं में खेत्म पानी दे रहे हैं दिखे हम अप खेत्म पानी कैसे दे रहे हैं और दोस्तो मेरे गाउं में बगल में ही गाउं है आपको दिख रहा होगा अब देशे दोस्तों यहां पानी पटबन हो रहा है हमारा द्धान में इसके जी चल रहा है अब दोस्तों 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 दो है कि अपने गाउं का दिखे हम द्रीश से दिखाते हैं दिखे दोस्ति धर धान ही धान लगा हुआ है कि यह बिहार का द्रीश यह है दिखे इसमें पनी हो गया है कि इसमें पनी हो गया है और अभी इसमें भी पनी हो गया है दोस्तों अब देख सकते हैं थोड़ा पनी दिए हैं जादा पनी देने इसको फैदा नहीं है नीचे से निकल जाता है इसलिए खाद आ इसलिए तक म पानी दिए है अभी जो दोस्तों इसमें पनी जा रहा है इंते नहीं हो गया और अभी उधर बांकी रह गया है पानी देने के लिए तो पणी को खोल दिए हैं दिखे देटा कि भी तुका नहीं आया लिचे झालन फराण echt इसमें जर पुरा खाली है खेत लिखी तो निके थोड़ा थोड़ा पानी आ रहा इदर हम अपना सारा खेत आपको दिखाते हैं इसे जर पानी हो गया है श्री बुदर रहे जाए उपकोना में रह गया है बाकी इदर हो गया है पानी अब थोड़ा देर चलाने के बाद इसको बंद कर देंगा और दोस्तों दिखें इसमें भी पानी है दोस्तों दिखें इसमें पानी तहर दिया हुआ है इदर देख लिजे मेरा गाउं है इदर देख लिजे बैहार है पुरा अब कहरा भरा देख रहा होगा और अब हम इसमें पॉनी दिखाते हैं इसमें पॉनी तो हो गया है इसमें पॉनी है इसमें कहों से आ रहा है कि दोस्तों इसमें पॉनी हो गया है आप दिखें को दीख रहा होगा देखें दूस्तों पनी जा रहा है देखें इसमें से पनी जा रहा है इस खेत में पनी जा रहा है और थोड़ा देर चलाने के बाद उसको बंद कर देंगे आप देख लिजे दोस्तों इसमें घंस बहुत हो गया था इसको घंस को निकाल के दिखें रख दिये हैं आर पे इसके बाद इसमें पनी दे रहे हैं कायकि दोस्तों धूब बहुत हो रहा है बरसा पनी हो ने रहा है इसके चलते हैं धान खराप हो चुका है देखें बीच बीच में धान जल गया है समय पर बरसा नहीं हो दिखें दान कितना खराप हो गया है धान कुछ सही नहीं है दोस्तों अगर सही रहता है समय पर बरसा होता तो इस सब प्रणी हो गया है दस तो देख लिए फ़ितर भी हम आपको दिखा देश में जड़ा पर नहीं दिये है आटिसमे इसके और में जो है बहुत छेदा है पानी निकल जाता है नीचे इसी कारण से कम पाणी दीए इदर पानी बांदके फ़ला रखें इसमें इसमें बीसुग यह फिर दो दिन के बाद फिर सुख जाएगा फिर दो दिन के बाद फिर पानी देना होगा अब यह देखे दोस्तों यह हम लोग का गाउं का मरब है यहां पर पुजाव साल में एक बार पुजा होता है अब कुछ दीख रहा होगा है कि यह मेरा गाउं है छोटा सा गाउं है मेरा फिर्शे पर रे खिर झाल यह मेरा यह दोर्फ कि अबस्त बने कि मारा कि अपनी के प्रेसर दिखे कितना अच्छा आ रहा है कि मसीन से आ रहा है दोस्तु छोटा मसीन है इसको अपने पोखर में लगाए हैं उदर कि छोटा सा पोखर है मसीन लगाए है कर देख लिए और इसमें पनी हो चुका है इसमें पनी हो गिया है कि इसमें सब्सक्राइब आज खाद दिया है इसमें पनी दे रहे हैं कि यहीं तक है दोस्तों इसमें पनी जिक्षेस में भी हो गया है पनी कि अर्व दोस्तों आपको चले दिखाते हैं पनी कहां से आ रहा है हम आपको दिखाते हैं कि अ कि देखे पाइप लगा हुआ है पाइप से पनी आ रहा है और चलिए इसका अंत दिखाते हैं आपको कि दोस्तों अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दिजए और वीडियो को सेयर कर दिजए और मेरे चैनल को सुस्क्राइब और बैरा को लबा दिजए ताक ही मेरा अगला वीडियो आपको जल्दी मिल सके लोघ कर दो दोसतों इसके आज पर पानी बेडिए लिक्रिसुब गया यह तक ना दूर प्या था तो धिये पानी और फिर सुब गया दिखे फिर कल पानी बारा चलाना होगा है तो दॉसकर चलिए दिखाते हैं आपको कि पानी कहां से आ रहा है अगर दोस्तों अगर मेरे चैनल पर आप नहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए बेल आइकन को दबा दिए और वीडियो के लाइक कर दिए दोस्तों इदर काटा दिया हुआ है तो पार होना पड़ता है कि चपल भीए नहीं तुने हैं इसी कारण दिक्कत हो रहा है तो कोरन आगे देखे वीज़िए से गया है बैट अब आम दीधन से जाते हैं वे उस्तों समय पनी नहीं हो बात ही जेत में बीज़िए धान का रुपाई नहीं हो सका है पुरा जहां जहां आपको गाय दिख रहा होगा गाय चर रहा है इदर खाली है खेट थोड़ा सा ही हम लोग का रपाप आया है खेट देखिए दोस्तों पाइप आपको दिख रहा होगा कि मेरे गॉंग घर का अपना पोखर है छडाता फोखर उसी सिफ मसीन लगा कर सानी ला रहा है अपनी जो और ढसाल ल्गा स्वारी करें है कर दो दोड़ दो दोड़ा है हम जाए रता हुआ कर दो मेड़का एक रापका सुदिट तो है वारा कि ऑारा कही वारा कि दिए पहला किमा लांस आप ख़ा है हुआ हुआ है अब हम अपना घर आ गए हैं दोस्तों इसके घर इज़र आप घर आ गए हैं मसील चल रहा आपको दिखाई दिया होगा जिए आप घर आ गए है इसमें दिखे भुसा रखा हुआ है गाय का खाने के लिए तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही जय हिंद बाक्त बंदे मांत्रा अपाई